शियर ट्रेडिंग के नाम से ठगी करने वाले गेंग के एक आरोपी को पुलिस ने राजस्थान से गिरफतार कर लिया है बता दे कि आरोपी ओधेश नागर के खिलाफ अलग-अलग राज्यों के कुल 20 से अधिक मामले दर्ज हैं जिसके तहत साइबर थाना पुलिस का रवाई करते हुए आरोपी ओधेश नागर को जालवाल राजस्थान से गिरफतार कर राइपूर ले आई है जंकारी का अनुसार आरोपियों ने अशुक रत्न निवासी और्थोपेडिक डॉक्टर डी सुनील के साथ 2.92 करोड रुपे की ठगी की वारदात को अंजाम दिया था वहीं इस वारदात में शामिल गेंग की सरगना अंकित कुमार सिंग को पुलिस दिल्ली से पहले हैं गिरफतार कर चुकी है साइबर ऑनलाइन फनेंशल फ्रोड के ऊपर में राइपूर क्राइम ब्रांच के द्वारा लगतार कारवाई की जा रही है इसी क्रम में थाना पंडरी में अपरात क्रमा 163 अबलिक 24 प्रार्थी सुनीर ने दर्ज कराया था जिसमें सेयर ट्रेडिंग के नाम पर उनसे लगभग 3 क्रोड रुपे के रासी की ठगी हुई थी गंभीरता को देखते हुए इस मामले को रेंज साइबर थाना में ट्रांसफर किया गया था जिसमें टेकनिकल विस्टेशन के अधार पर इन्विस्टिगेट करते हुए दिल्ली से एक आरूपी अंकित कुमार सिंग जिसकी उम्र लगभग 19 वर्स है उसको फिरासत में लिया गया है उससे पूस्ताज किया गया और जिस्टी पोटल के अधार पे और इन्विस्टिगेशन करने के बाद ये मालूम चला है कि लगभग 50 से अधिक वार्दातों को इसने अंजाम दिया है जो 36 गड़ समय भारत के अन्विस्टेट के भी इसमें मामले हैं और इसके एकाउंट का इस्तेमाल करके पैसों को व ने रखती सामें ने उनकी भी जल्दी गरबतारी की जाएगी